हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले एकदम खस्ता पूरी और साथ में एकदम होटल वाली जैसे आलू की सब्जी होती है ना, वो हम बनाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, वीडियो को ज़्यादा बड़ा नहीं करेंगे। और वीडियो पसंद है तो please like कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो साथ ही सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो सबसे पहले हम पूरी के लिए जो बेडनी बोलते हैं ना, बेडमी पूरी, उसके लिए स्टफिंग तैयारी करेंगे। तो यहाँ पर मैंने उड़द की दाल लिया है और ये आधा कप है, मैंने इसे रात भर भिगो के रख दिया था और ये देखिए अच्छी तरीके से फूल चुका है। और इसका जो एक्स्ट्रा पानी है वो हमें निकाल लेना है और इसे हम मिक्सी के जार में डालेंगे और इसे हम पीस लेंगे। एक bedmi poori होता है जो हम दाल को आटे में मिक्स करके बनाते हैं, उसकी रेसिपी मैंने पोस्ट की, आप देख सकते हैं मेरे चैनल पर जाके। और ये है स्टफिंग वाली, तो इसे हम स्टफ़ करेंगे। तो देखिए दाल मैंने पीस दिया है और कुछ इस तरीके से दाल को हमें थोड़ा सा दरदरा, थोड़ा सा बारीक ऐसे पीसना है। अब एक पैन लेंगे और उसमें डालेंगे तेल। तेल थोड़ा सा यहाँ पे एक्स्ट्रा लेंगे, तीन से चार बड़े चम्मच तेल लेंगे। तेल को थोड़ा सा गर्म होने देंगे और उसके बाद हम इसमें डालेंगे जीरा आधी छोटी चम्मच, और इसी के साथ इसमें हम डालेंगे दरदरा कूटा हुआ धनिया, जो साबुत धनिया होता है होता है ना, उसी को मैंने थोड़ा सा दरदरा कूट लिया है। और थोड़ा सा सौंफ डालेंगे, आधी छोटी चम्मच मैंने सौंफ लिए और एक छोटी चम्मच कुटा हुआ धनिया लिया है। इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है, तो आप धनिया ज़रूर डालें इसमें। और इसे थोड़ा सा हम सेक लेंगे। अब इसके बाद इसमें हम डाल देते हैं थोड़ा सा धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और आधी छोटी चम्मच मिर्ची पाउडर। आप मिर्ची की क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको थोड़ा चटपटा ज़्यादा पसंद है तो मिर्ची थोड़ी सी और ज़्यादा डाल सकते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे जो हमने दाल पीस के रखे थे वो डालेंगे। अब यहाँ पर आपको लगातार चलाते हुए इसे भून लेना है, जब तक ये पैन ना छोड़ने लगे तब तक हमें भूनना है। आप नॉन स्टिक पैन लेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा यहाँ पर। तो ये देखिए पहले तो स्टार्टिंग में पैन में लगेगा, लेकिन आपको लगातार चलाते हुए अच्छी तरीके से इसे भून लेना है। जब ये अच्छी तरीके से भुन जाएगा, सीख जाएगा, उसके बाद ये पैन से अपने आप ही अलग होने लगेंगे कुछ इस तरीके से। फिर हम इसमें नमक डालेंगे, इसे भी कर देते हैं अच्छी तरीके से मिक्स। और ये हमारे स्टफिंग बन के हो गया तैयार। अब इसे हम साइड में रख देते हैं ठंडा होने के लिए। चलिए पूरी के लिए आटा भी लगा लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक बड़ा बोल आटा लिया है, गेहूं का आटा ही है। साथ में इसमें सूजी डालेंगे हम, आधी कटोरी के करीब मैंने सूजी ली है। और इसमें थोड़ा सा अजवाइन डालेंगे इस तरीके से क्रश करके, और थोड़ा सा कसूरी मेथी, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। आप कसूरी मेथी नहीं डालना चाहते तो हरा धनिया भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा नमक डालेंगे और इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। और यहाँ पर थोड़ा सा हम मोयन देंगे, तो मोयन के लिए आप दो से तीन चम्मच तेल या बटर या घी भी ले सकते हैं। तेल या घी लीजिए, बटर ना ले इसमें। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा तेल लिया है। हमें खास्ता कचौरी की तरह नहीं बनाना है, पूरी की तरह बनाना है। तो तेल थोड़ा सा मोयन के लिए देंगे, जिससे पूरी बहुत अच्छी बनेगी। और देखिए इसे मिक्स करने के बाद इसे थोड़ा सा गुनगुना पानी से हम आटा लगा के तैयार कर लेंगे।
आटा हमें ज़्यादा नरम नहीं लगाना है, थोड़ा सा टाइट ही आटा लगाएंगे। और ये देखिए आटा भी तैयार हो गया है और हमारी स्टफिंग भी इस तरीके से ठंडी हो चुकी है, आप देख सकते हैं। एक बार इसे इस तरीके से मैश कर लेते हैं, मिक्स कर लेते हैं और इसके छोटे-छोटे से बॉल बना लेंगे इस तरीके से। तो जब हम पूरी बनाएंगे तो उस टाइम आसानी होगी हमें। तो इस तरीके से छोटे-छोटे आप बॉल बना के तैयार करके रख लेंगे। तो स्टफिंग भी हो गई है तैयार और आटा भी है तैयार। तो चलिए हम इसकी पूरी भी बना लेते हैं। तो छोटे नींबू साइज़ के हम आटे की लोई बनाएंगे इस तरीके से छोटे-छोटे। और पूरी बनाने के दो तरीके, आप तो बेल के भी स्टफिंग कर सकते हैं या फिर आप हाथों से कटोरी बना के भी कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको पहले हाथों से कैसे बनाते हैं वो दिखाती हूँ। इस तरीके से हम आटे की लोई लेंगे और इसे कटोरी का शेप देंगे, हाथों से ही बड़ा करेंगे और पतला ही बनाएंगे, क्योंकि जितना पतला अगर आप बनाते हैं ना तो उतना ही अच्छी आपकी पूरी बनेगी। और इस तरीके से दाल को हम इसमें रख देंगे और इसे बंद कर देंगे और इसे साइड से हम इस तरीके से दबा देंगे ताकि हम जब बेले तो ये फटे नहीं। नहीं तो आप इस तरीके इतना बड़ा रखेंगे और जैसे ही बेलन इसके ऊपर डालेंगे वो फट जाएगा। तो इस तरीके से पहले आप इसे फैला लें हाथों से, हथेली से, उसके बाद ही आप इसे बेलें। तो आप हाथों से भी बेल के भी तेल में फ्राई कर सकते हैं, नहीं तो आप इसे बेलन से भी हल्के हाथों से बेलना होगा। चलिए बेल के भी एक बता देती हूँ मैं। इस तरीके से बेल, पतली पूरी बेल ले और इसे इस तरीके से भर ले और सेम वही प्रोसेस है, हम इसे थोड़ा सा दबा लेंगे हथेली से, फिर हम इसे बेल लेंगे। तो बेलने के लिए हमें इसे थोड़ा सा उल्टा रखना है इसे और इस तरीके से हल्के हाथों से बेलना है ताकि फटे नहीं। तो चलिए पूरी हो गई है तैयार। अब हमें इसे फ्राई कर लेना चाहिए। तो मैंने यहाँ पर पूरी के लिए तेल गर्म होने के लिए रख दिया है और तेल थोड़ा सा मीडियम हॉट होना चाहिए, ज़्यादा ठंडा भी नहीं चाहिए, ज़्यादा गर्म भी नहीं चाहिए। तो इस तरीके से पहले से एक छोटी सी आटा की गोली डाल के देख ले, उसकी चेक कर ले आटा हमारा तेल सही गर्म है। उसके बाद हम इस तरीके से पूरियाँ छोड़ देंगे। आप एक एक करके भी कर सकते हैं या फिर एक बार में तीन चार डाल के भी फ्राई कर सकते हैं। और देखिए पूरी जब तेल में डालने के बाद फूल के ऊपर आ जाए उसके बाद ही इसे पलटे और अच्छा कलर आने तक इसे फ्राई कर ले। नॉर्मल जो पूरी बनाते हैं ना तो उसमें वो जल्दी फ्राई हो जाता है, प्लेन पूरी बनाते हैं, लेकिन इसमें थोड़ा सा टाइम लगता है। तो फ्लेम को लो करके अच्छी तरीके से फ्राई करें। और ये देखिए पूरी हमारी अच्छी तरीके से फ्राई हो गई है, फूली फूली पूरियाँ बनी है और काफ़ी अच्छी बनी है। कलर भी देखिए कितना प्यारा आया है। इसी तरीके से मैं सारे पूरियों को फ्राई कर लेती हूँ। देखिए पूरी हो गई है तैयार। चलिए झटपट सी आलू की सब्ज़ी बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने जो अभी नए वाले आलू आते हैं ना वो वाले लिए हैं और इसे अच्छी तरीके से मैंने साफ़ करके उबाल लिया है और इसके छिलके निकाल लिए हैं। अब इस तरीके से हमें तोड़ लेना है। आप चाहे तो हाथों से भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर पाव भाजी मैसर यूज किया है और इसे इस तरीके से मैश कर लेंगे। काटना नहीं है, नहीं तो फिर वो बाज़ार वाला टेस्ट नहीं आएगा। दुकान वाले ना हमेशा आलू को हाथ से तोड़ के बनाते हैं। जो कचौरी की सब्जियाँ होती है ना वो लोग हाथ से ही मैश करके डालते हैं, उससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो इस तरीके से आप आलू को काटे नहीं, इस तरीके से तोड़ लें। अब एक कढ़ाई लेंगे और उसमें डालेंगे सरसों का तेल। तो मैंने यहाँ पे तीन बड़े चम्मच सरसों का तेल लिया है और इसमें डालेंगे तेज़ पत्ता, कुटी हुई धनिया और जीरा आधी छोटी चम्मच। अब यहाँ पे डालेंगे कश्मीरी रेड चिली पाउडर आधी छोटी चम्मच, आधी छोटी चम्मच हल्दी और एक चम्मच धनिया पाउडर। साथ में हम पिसा हुआ टमाटर भी डालेंगे और इन सबको डालने के बाद हमें अच्छे से कर लेना है मिक्स। और मिक्स करते हुए आप चाहे तो यहाँ पे ढक के पका सकते हैं मसालों को अच्छी तरीके से। जब तक तेल ना अलग हो तब तक हमें पका लेना है। तो इसे इस तरीके से चलाते हुए एक से दो मिनट में मसाले भून के तैयार हो जाएंगे। और ये मैंने ऐसे खुले में ही पका लिया। देखिए मसालों में से खुशबू बहुत अच्छी आ रही है, कलर भी बहुत प्यारा आया है। अब इसमें हम कसूरी मेथी डालेंगे। कसूरी मेथी बहुत ज़रूरी है इस सब्ज़ी में, तो आप ज़रूर डालें। मैंने यहाँ पर मुट्ठी भर की कसूरी मेथी ली है, उसे थोड़ा सा हाथों से क्रश करके डाला है। अब इसमें हम डालेंगे नमक स्वाद अनुसार, थोड़ा सा हरा धनिया। आप सब्जी बनाएं इस तरीके से तो उसमें मसाले में ही थोड़ा सा हरा धनिया डालिए, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। अब इसमें हम डाल देते हैं आलू जो हमने उबाल के रखे थे, तोड़ के रखे थे। और इसे डालने के बाद हमें कर लेना अच्छी तरीके से मिक्स। और यहाँ पर ना सब्जी में पानी डालने के लिए थोड़ा सा गर्म पानी ले, क्योंकि सर्दियों का टाइम है ना, तो थोड़ा सा आलू की सब्ज़ी अगर नए वाले आलू की सब्ज़ी बना रहे हैं इस तरीके से तो थोड़ा सा गुनगुना पानी डालें इसमें। इससे ना सब्ज़ी जल्दी बॉयल होगा और टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। तो मैंने थोड़ा सा गुनगुना पानी लिया है और पानी इसमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा डालेंगे, जैसे आप दो गिलास, दो से ढाई गिलास के अंदर इसके अंदर पानी जाएगा। और थोड़ा सा पहले तो ये आपको तरी जैसा दिखेगा कि ज़्यादा पानी हो गया, लेकिन जब इसे उबालेंगे तो थोड़ा सा ठंडा होने के बाद भी ये गाढ़ा हो जाएगा। तो ढक के इसे चार से पाँच मिनट के लिए पका लें। और ये देखिए सब्ज़ी हमारी हो गई है तैयार। पूरी के साथ खानी है तो तरी वाली सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है। और थोड़ा सा आप इस तरीके से और मैश कर लीजिए अगर ज़्यादा पानी लग रहा है तो थोड़ा सा इसे पाव भाजी मैशर से आप मैश कर लीजिए। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा चाट मसाला, आमचूर पाउडर। ये डालने के बाद अच्छी तरीके से कर लेना है मिक्स। और ये सब्जी हो गई है तैयार। थोड़ा सा हरा धनिया डालते हैं। और ये लीजिए हमारी होटल वाली जो होती है सब्जी तैयार हो गई है और ये पूरी भी तैयार हो गई है। बस इस तरीके से प्लेट लीजिए और इसके ऊपर डालिए सब्जी और इसे इंजॉय कीजिए। साथ में एक हरी मिर्च हो जाए तो बात ही अलग है। और ये मैंने बिना प्याज के ही बनाया, आप चाहे तो प्याज भी ऐड कर सकते हैं। तो आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिए। मैं आपसे फिर मिलूंगी नई वीडियो के साथ, नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.